हाय बच्चा party, welcome to Commerce Adda247। My name is Harsh और बच्चों आज आप लोग को बताने वाला हूं एक ऐसे फॉर्म के बारे में जो कि बहुत ज्यादा आपके लिए फायदेमंद होने वाला है। एक ऐसा पेपर जो आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होने वाला है, आपके करियर के लिए बहुत बेटरमेंट की तरफ आपको ले जाएगा। एक ऐसा फॉर्म है, एक ऐसा पेपर है और बेटा वो पेपर होता है नेशनल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का और इसके फॉर्म आउट हो चुके हैं और इसकी पब्लिक नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है, जिसके बारे में मैं आप लोग को आज बताने वाला हूं। तो सर सबसे पहले ये ncet होता क्या है, नेशनल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता क्या है, इसके बारे में बताइए। चलो बच्चों देखो यार, सिंपल बात है कि कुछ बच्चे ऐसे होंगे क्लास ट्वेल्थ के बाद जिन्होंने आ, बिल्कुल सोच लिया है कि मुझे सीए ही करना है, सीएस ही करना है, या मुझे सीएमए ही करना है, बीकॉम करना है, बीकॉम ऑनर्स करना है, बीबीए करना है, क्या करना है। लेकिन भाई अभी भी कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने अपना जो जो करियर है वो कहीं ना कहीं टीचिंग लाइन में बनाने की सोची होगी। तो बच्चों ऐसे ही कैंडिडेट्स के लिए ncet नाम का पेपर लाया गया है 2024 में एनटीए की तरफ से। अब देखिए यहां पे क्या कहा जा रहा है, भाई मान लीजिए कि आपको टीचिंग लाइन में जाना है, आपको बेटा टीचर बनना है इन योर कैरियर, तो आपके पास ऑप्शन रहता है बीएड का कि आप अपना बीएड कर लो। तो बेटा अभी तक बीएड जो है वो अंडर ग्रेजुएशन के बाद ही किया जा सकता था, यानी कि जो कैंडिडेट बीएड करता है वो 3 साल का अंडर ग्रेजुएशन करता और 2 साल का बीएड करता, तो उसके टोटल 5 साल खर्च हो जाते। लेकिन बेटा अब नेशनल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के चलते आप अंडर ग्रेजुएशन के साथ साथ बीएड कर सकेंगे, यानी कि ऐसे कोर्सेज को हम लोग इंटीग्रेटेड कोर्सेज बोलते हैं, जहां पे 4 साल के अंदर अंदर आपका बीएड कंप्लीट हो जाएगा। कितने सालों में? 4 सालों में। यहां पे आपके बीकॉम और प्लस बीएड 4 साल, बीए प्लस बीएड 4 साल, बीएससी प्लस बीएड 4 साल, कुछ इस तरीके से इंटीग्रेटेड कोर्सेज, यानी कि 2 डिग्रीज को मर्ज कर दिया जाता है उतने ही समय में, 4 साल के समय में या उससे भी कम समय में आपको दोनों ही डिग्रियां मिल जाती हैं। ऐसे कोर्सेज को बच्चों हम लोग इंटीग्रेटेड कोर्सेज बोलते हैं। तो भाई ये हमारी ncet.samarth.ac.in की वेबसाइट है। आप जैसे ही बेटा इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको 13 तारीख की एक नोटिस मिलती है, जहां पे नोटिस में देखिए क्या भाई ये जो नोटिस है ये आपकी क्या है, पब्लिक नोटिस है 13 अप्रैल 2024 की, जहां पे क्या कहा जा रहा है कि अब आप ncet के एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं, inviting online application for ncet 2024 for, for admission to 4 year integrated teacher education programme. ठीक है, तो भाई 4 साल का ये इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम होता है जहां पे आप इनरोलमेंट कर सकते हैं, इसका फॉर्म भर सकते हैं। अब इसके बारे में आप लोग थोड़ी बहुत जानकारी भी ले लीजिए। देखो बच्चों, इन्होंने सबसे पहले क्या कहा है कि online submission of application form, बेटा एप्लीकेशन फॉर्म 13 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल तक भरे जाएंगे। आज हो गई है 15 तारीख, ठीक है, तो अभी आपके पास 15 दिन और बचे हुए हैं। Last date of successful transaction of fees, बेटा लास्ट डेट क्या है फीस जमा करने की, 13 अप्रैल। इसके अलावा आप करेक्शन कर सकते हो 2 मई से 4 मई के बीच में। सिटी uh, यानी कि किस शहर में आपका पेपर पड़ रहा है, आ, इसका जो बेटा आपका है वो मई के लास्ट वीक तक आपको बता दिया जाएगा। इसी के साथ साथ आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे एग्जामिनेशन के तीन दिन पहले। एग्जामिनेशन का डेट होने वाला है 12 जून 2024, यानी कि आपके CUET के एग्जाम के बाद आपका ये वाला पेपर भी होगा। Display of recorded responses and answer की आंसर की बाद में आपको बता दी जाएगी कि कब निकालेंगे। वेबसाइट का नाम इन्होंने दे रखा है ncet.samarth.ac.in, जो कि मैंने यहाँ पे खोल के रखी हुई है, आप देख सकते हो। ठीक है, आगे देख लेते हैं। तो बेटा ये इन्होंने कुछ जानकारी दी है। इसके अलावा देखिए इन्होंने क्या कहा कि भाई पेपर पैटर्न के बारे में बताया गया। इन्होंने कहा कि भाई आपके टोटल चार सेक्शन होंगे। सबसे पहला आता है भाई सेक्शन नंबर वन, जहां पे 38 लैंग्वेजेस है और any two languages needed to be chosen, language one and language two. आपको कोई भी दो लैंग्वेजेस चुननी है। दो different languages paper are to be chosen. मान लीजिए आपने इंग्लिश ले लिया और हिंदी ले लिया। Each language paper will have twenty three questions, out of which twenty questions need to be attempted. आपके लैंग्वेज के पेपर में 23 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से आपको 20 क्वेश्चन करने होंगे, 23 क्वेश्चन मात्र और 20 करने हैं। ठीक है, फिर आता है subject two, section two domain specific subject. बेटा यहां पे आपको 26 डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट लिए जाएंगे और अगेन जैसा CUET के पेपर में होता है, Class ट्वेल्थ के जो डोमेन के सब्जेक्ट है ना, बिल्कुल वही आपको यहाँ पे रखना है। और बेटा इन्होंने क्या कहा है कि भाई तीन डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट आपको रखने हैं। डोमेन में 28 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 25 क्वेश्चन करके आने हैं। आगे देखते हैं, सेक्शन थ्री इन्होंने रखा है भाई जनरल टेस्ट, जहां पे 28 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 25 क्वेश्चन करके आना है। और सेक्शन फोर है टीचिंग एप्टीट्यूड, 23 क्वेश्चन आएंगे, 20 क्वेश्चन करके आना है। तो बेसिकली यहाँ पे बिल्कुल CUET जैसा सिलेबस है, बिल्कुल CUET, लैंग्वेज, डोमेन और जीटी, लेकिन इसके अलावा सिर्फ एक सब्जेक्ट और जुड़ जाता है जिसका नाम है टीचिंग एप्टीट्यूड। ठीक है, आगे देख लेते हैं। टेस्ट पैटर्न ऑब्जेक्टिव होगा, multiple choice multiple choice type question का, डोमेन सब्जेक्ट Class ट्वेल्थ के सिलेबस के हिसाब से ही आपको पढ़ने होंगे। ठीक है, और इन्होंने देखिए क्या कहा है कि total total language one, language two, teaching aptitude, GT, domain one, domain two, domain three, total questions आपसे जो पूछे जाएंगे वो होंगे 181 और आपको क्वेश्चंस करने हैं 160, यानी कि आपको 160 क्वेश्चन का पेपर करना होगा, चार सेक्शंस में ये डिवाइडेड है। ठीक है बच्चों, तो ये हो जाती है आपकी पब्लिक नोटिस। फिर इन्होंने आगे लैंग्वेजेस के नाम दे रखे हैं, लैंग्वेज वही सारी है जो आपने CUET में देखी थी, आप इसमें चुन सकते हो, है ना। लोकल लैंग्वेजेस भी है, फॉरेन लैंग्वेजेस भी है। फिर उन्होंने डो, डोमेन के स्पेसिफिक सब्जेक्ट दे रखे हैं, जैसे मान लीजिए अकाउंट, बीएसटी और इकोनॉमिक्स। अब देखो यार, जो बच्चे साइड में है ना, अब आप पूछोगे सर मुझे क्या ये फॉर्म भरना चाहिए? देखो मैं ये कहूंगा, अगर तुम्हारा पढ़ाने में या बच्चों को शिक्षित करने में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है और अगर तुम CUET के साथ साथ आ, कुछ और कर, आ, करना चाहते हो, एक चांस लेना चाहते हो कि हाँ भाई आ, अगर ऐसे यूनिवर्सिटीज में एडमिशन हो भी जाता है जहां पे integrated course भी करने को मिल जाए तो भी ठीक है, है ना। जैसे बेटा यहाँ पे देख सकते हैं बीए, बीएड, बीएससी, बीएड, चलिए बीकॉम के, ये देखिए बीकॉम बीएड। अब बीकॉम बीएड देखिए, Uttarakhand NRC department of education, Birla campus, Garhwal university, Srinagar, Pauri Garhwal, Uttarakhand. ठीक है, कुछ इस तरीके से। उत्तर प्रदेश में देखते हैं Gautam Buddha university near Yamuna expressway.
कुल मिला के कुल मिला के कहानी है कि यार या, ये, ये आपका ना एक ऑप्शन हो सकता है कि चलो सीयूटी में कुछ गड़बड़ हुआ मामला तो यहाँ पे आप ऐसा कुछ कर सकते हो। अगर आपका इंटरेस्ट है टीचिंग में, अगर आपका इंटरेस्ट ही नहीं है, अगर आप टीचर बनना ही नहीं चाहते हो तो वो एक अलग बात है। बाकी मैं ये कहूँगा कि यार फॉर्म आया है तो भरा जा सकता है, बहुत महंगा फॉर्म नहीं है। चलिए मैं एक, एक बार आपको इसका डिटेल्ड जो वो आया है ना नोटिफिकेशन, वो भी एक बार दिखा देता हूँ, जो इसकी ब्रोशर आई है। तो यार ये तो हो गई पब्लिक नोटिस जो मैंने आपको दिखा दी है, मेन मेन चीजें दिखा दी है यहाँ पे। अब मैं आपको दिखा देता हूँ बेटा वो डिटेल्ड ब्रोशर जो इसके साथ रिलीज हुआ है, और इसमें बहुत सारी चीजें हैं, जैसे बेटा रोल ऑफ एनटीए क्या है, medium of examination, mode of examination, ठीक है, सिलेबस वगैरह भी दे रखा है, आप सिलेबस भी देख सकते हैं यहाँ पे कि सिलेबस वगैरह क्या होने वाला है। सबसे पहले इन्होंने देखिए क्या बताया, सबसे पहले इन्होंने वही सारी चीजें बताई जो मैंने बताया कि भाई डेट वेट इन्होंने बता दी है। इसके बाद ये देखिए इन्होंने बेटा यहाँ पे फीस की बात भी कर ली है कि आपको जनरल वालों को बारह सौ रुपए, ओबीसी वालों को हजार रुपए और एससी एसटी पीडब्ल्यूबीडी और थर्ड जनरल, थर्ड जेंडर वाले जो कैंडिडेट हैं उनको साढ़े छह सौ रुपए यहाँ पे पे करने होंगे। बाकी सारी चीजें वही हैं जो आपने कहीं ना कहीं सीयूटी में देखी थी, लगभग वही सिलेबस रहता है, ठीक है, बहुत ज्यादा चेंजेस आपको देखने के लिए नहीं मिलते हैं, है ना। जैसे मैंने आपको ब्रोशर बताया था भाई सीयूटी का, बिल्कुल सेम वैसी हो जाएगा, वही सारी चीजें कि क्या क्या अलाउ है पेपर में, क्या क्या अलाउ नहीं है। तो आप इस नोटिफिकेशन को एक बार देख सकते हैं, एक बार पढ़ सकते हैं, और अगर आपकी इच्छा है, है ना, तो आप इस पेपर को दे सकते हो। कहीं ना कहीं एक चांस बन जाता है, एक सेकंड ऑप्शन भी आपके पास तैयार हो जाता है, और चीज भी बुरी नहीं है भाई। चार साल में आपका जो है अंडर ग्रेजुएशन भी हो रहा है और बीएड भी हो जा रहा है, क्या दिक्कत है, ठीक है। और आपको पता है बेटा बीएड कहीं ना कहीं एक जॉब ओरिएंटेड कोर्स तो है ही है, ठीक है, क्योंकि टीचिंग की जॉब्स तो हमेशा ही मार्केट में ओपन रहती है, तो आप थोड़ा सा अपने करियर वाइज अगर सेफली प्ले करना चाह रहे हो तो कर सकते हो। तो बेटा ये हो गई आज की वीडियो जहां पे हम लोगों ने बात कर ली है ncet की। लेकिन अब समझ बात ये है कि यार ये हमने देखा है कि जितने भी ये पेपर्स आते हैं ना, ये कहीं ना कहीं cuet से रिलेटेड ही होते हैं। इनका आप सिलेबस देखो, इनका पेपर पैटर्न देखो, इनके सब्जेक्ट देखो, वही सारी चीजें अगेन रिपीट हो रही हैं। तो बच्चों अगर आप फॉर्म भरना चाहते हो और अगर आपको ये है कि यार मुझे तैयारी कहाँ से होगी, क्योंकि सब लोग तो cuet की तैयारी करा रहे हैं, अगर ऐसा है, ठीक है, अच्छा लिस्ट ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन देख लो, मतलब आपने टेन प्लस टू किया होगा तो एडमिशन हो जाएगा। ये देखिए टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं की है। तो इसका सॉल्यूशन यार वही है कि आप अभी बैचेस में एनरोलमेंट कर सकते हैं अगर आप इस पेपर को भी देना चाहते हैं। यहाँ पे जो एक सेक्शन है टीचिंग एप्टीट्यूड, अभी फिलहाल वो आपको अवेलेबल नहीं है, लेकिन बाकी अगर आपको जीटी की तैयारी करनी है, लैंग्वेज की तैयारी करनी है, है ना, आपने अभी तक cuet की तैयारी कर रहे हो और ऐसे फॉर्म भरने के बारे में भी सोच रहे हो और अभी तक तैयारी शुरू नहीं की है, तो बेटा अभी भी ऑप्शंस हैं, आप अभी भी जो है एनरोलमेंट कर सकते हैं। प्रतिज्ञा 2.0 बैच आज शुरू हुआ है, आज मेरी पहली क्लास थी, सारे टीचर्स की पहली क्लास थी, तो you can enrol in Pratigya 2.0 batch और आप वहां से पढ़ाई भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूं कि कैसे एनरोलमेंट होगा। बेटा आपको ऑल कोर्सेज पे जाना है, आपको यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे जाना है, आपको CUET ug पे जाके CUET Commerce पे जाना है। मान लो आप बीकॉम कर रहे हो, बीकॉम प्लस बीएड तो बीकॉम है ना, उसके लिए Commerce की पढ़ाई कर लो। मान लो आपका कोई फ्रेंड है जो साइंस का है, ह्यूमैनिटीज है, तो आप वो भी इस वीडियो को उनको भी शेयर कर सकते हो, है ना। तो मान लो यहाँ पे प्रतिज्ञा 2.0 प्लस बैच आपको दिख रहा है और बेटा अब आप इस, इन बैचेस में एनरोल कर सकते हैं if you are preparing for CUET, if you are preparing for NCET, ठीक है। आपको क्या करना है, Y seven six nine coupon code लगाना है डिस्काउंट लेने के लिए और आप यहाँ पे देखोगे कि ये आपका जो प्रतिज्ञा प्लस बैच है, 2.0 प्लस बैच है, ये 2929 का आपको पड़ता है। प्रतिज्ञा प्लस 2.0 प्लस बैच है, इसमें पीवाईपी हाइब्रिड किट आपको मिल जाती है और ये 2929 का पड़ता है। अभी भी आपके पास वही है ऑप्शन कि भाई उनतीस सौ रुपए देने और ये 2900 हो ही जाएगा अगर आप एप्लीकेशन से जाओगे तो ये 2900 का ही पड़ेगा। तो अभी भी आपके पास एक ऑप्शन है अपनी तैयारी को बढ़िया तरीके से करने का। अगर आप CUET के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो और अभी तक आपने कुछ नहीं सोचा है तो अभी भी देर नहीं हुई है, आप इन क्लासेस में एनरोल कर सकते हैं, अच्छे तरीके से अपने थ्योरी को और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को कवर कर सकते हैं। आई होप कि बच्चा पार्टी, भाई बच्चा पार्टी आप लोगों को ये सारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी एंड अगर आप लोग को भरना हो तो भर दीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कौन-कौन बच्चा इस फॉर्म को भर रहा है। Thank you very much, all the very best and जय हिंद।